मुआ पोधी पढ़बर जब मुआ पंडिस भयाना कोई धाई आगस प्रेम के पढ़िस पंडिस मैं प्रेम पूरवग अमन्टिक करती हूँ यह पहली बार हुआ है वरज की इतिहास में काना जी के लक्रि अभे नारायंट तक रुकमिनी और राधां दोनों साथ में हूँ यह पहली बार हुआ है जबरज की इतिहास में काना जी के लकट अभे नारायंट तक पूरे समभायम पहली बार है कि मेरी रुक्मेने भी मेरे साथ है और मेरे दावी बाती महभारत के प्राव में वो एक दोनों के एक साथ नहीं थे इसलिए मुझे मर्यादा पुरशोतम भी रहना है और क्रश्न के नहीं भी होना बड़ी मुश्किल वाली बात है लेकिन लो जी और मतवाले सहीता के आगे चारों और लाल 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 देख रहे हैं आपको बता हैं लाल रंग किसका है मेरी सहीता भी राल लाल उसने ही बोला है कि मुझे रदय में इठाओ रदय में बिठाओ येशु द्वादश्यास्त्री रदितिष्टति सम्मिता ऐसा कहते हैं चरप सहीता का इसे रदय में बिठा कि जो भी फिर वो जो कराए वो करो ऐसा सहीता कार बोलते हैं और हम ये सो साल की छोटी सी जिन्दगी में पांक साल आईरोएज पढ़ने आये उसमें भी दो साल चरक सहीता पड़े उसमें भी एक बार गुरुवार्द और एक बार उत्रार्द उसमें भी कुछ अध्याई MCQ के कुछ अध्याई Short Note के कुछ अध्याई Long Question के लिए तो ऐसे बटी बटी सहीता होती है जबकि ही राजकुमारी का एक बाल मिल जाता है पानी में तेरता हुआ सोनेरी तो राजकुमार जिद करके बैठा होगी यही बाल वाली के साथ शादि एसी जबदस्त चीज होती है प्रेम या पागल पर दिवाना पर अब यह व्रजधाम है यहां आदमी बगलाए नहीं तो क्या पड़े मुझे थे बड़ी ताजू है बड़ा ताजू है यहां यूनिवर्सिटी है यह लोग पढ़ने आते हैं ताजू की बाते हैं पढ़ने आते, कैसी जाओ व्रज में पढ़ोगे तो प्रेम कहां करोगे? व्रज में पराबनी जाता है व्रज में प्रेम गया जाता वो तो आप उन गोपियों से पूछो एक बार क्या हो पता है कहाना जिने नाटके वैसे बुर जिनगी उसने नाटके लेकिन एक दिन हमारे द्वारका में ऐसे बीमार पड़ गए ऐसे बीमार आए एक दम क्रिटिकल वो एदरा बेचारे साब ट्रीट्मेंट करके ठक गए लेकिन वो ठीक ही न हो ठीक ही न हो नारज जी आ गए अरे क्रिशन जी गुरु जी क्या हो गया आप तो जगद गुरु है तो बोले ऐसे बीमारी है क्या करूं अगर किसी बक्त के बैरों की रज मिल जाए तो वो में खा और ठीक हो जाऊंगा नारज जी उसमें क्या है मेरे से जादा क्वान मिलेगा और वो लेने तो गए लेकिन फिर डर गए हायायायाया द्वार कादीश को मेरे चलन की रज ऐसा कैसे दे सकता हूं इतना नालायक इतना निठला तो मैं नहीं हूं ऐसा तो मैं नहीं कर सकता है फिर उनको याद आया क्या हाँ भूपिया है व्रज में उनकी एक दम उनसे बूच लेते लेकिन वो मना कर दी तो फिर भी टू टेक चांस वो दुवारी कैसे इदर आये भूपियांत बेचा जुर रही थी रो रही थी नारग जी को देखकी जैसी किस्टी किया वा पूछा क्यूं पदारे गुर जी वो तो महर्शी नहीं नहीं प्रमर्शी थे बड़ी तो तो बोले कि ध्वार का देश काना बीमार है पर वो बोलता है कि अगर किसी भक्त की रज मिल जाए तो मैं ठीक हो जाओं तो गोपी कोली बस उतना ही लो ना मैं देखी हुना अगर मेरा काना ठीक हो जाता है तो मेरे जनर की रज सही तब वो ब्रमर्शी पड़े लिखे रशी थे उनको तब पता चला कि रज की रज को ब्रमर्श क्यों बोलते गोपियों की इतनी डेरिकेशन है काना के प्रति आओ हम सब गोपी हो जाएं और ये काना के प्रति हम भी ऐसे डेरिकेट हो जाएं और डेरिकेटेड होने का रास्ता गोपी जन होने का रास्ता इधर से नहीं जाता है इधर से जाता है इसलिए ब्रज में एकठे होते हैं neurology की conference ब्रज में नहीं की जाती है और प्राइटिस की conference ब्रज में नहीं की जाती है यहां तो ऐसे चुनिंदे दिलफेक इश्क जादों की conference बोशन की जो पुर्न पुपी भाव से सहीता से या रजय से सहीता के साथ जुड़ सके। अब नरायन जी आपने ये नहीं सोचा होगा कि आप इतने चुनिंदे लोगों को इकठा करके कुछ कार्डिया लाजी पढ़ाने वाले हैं। नहीं रे। यहां तो ये सब इकठे हुए हैं अपने रजय के भाव को संहिता से समर्पित करने के दे। और मैं चाहता हूँ आप सब लोग कार्डियोलोजी सीखना जब मैं भी कुछ फैपूंगा लाज में। लेकिन मैं चाहूंगा कार्डियोलोजी सिखाने वाले तो बहुत मिल जाएंगे। ये वरजधाम है अगर आप वोपी गंगा जललव कणी का पीता सक्रदवी ये व मुरारी समर्चा। एक बार भी कृष्टनत्व को फील कर लो एक माइक्रोपिका सेकंड के लिए भी तो भी बहुत है सहीता से जुगने के लिए। ये दो दिन ट्राय करना एकाद योग एकाद आउशद याद न भी रहे तो चलेगा। लेकिन इस वरजधाम की याद रहे जिन्दगी भर रहे आपको उसकी ट्रेनिंग अयोध्या में अधन्याराण जिने दी कि आप मर्यादा पुर्शवत्रम के पास ट्रेन हो जाओ ताकि आपको फिर खुली छूट दी जा सके वरजमे जिन्होंने भी वहां सहिता को जाना था अयोध्या में वो मर्यादित डिसिंप्लींड और सिस्टमाटिक थी वहां पढ़ा ही हो सकती है पढ़ सकते हैं लेकिन यहां उसी ट्रेनिंग की जनरल प्रैक्टिस करने है अब जब कॉलेज में होते हैं तो वो राउंड निकलता है ना पूरा यूनिट जो यू करते हैं और उसके हाथ में स्थर्टस को थमा देया जाता है वो हेल अप दे यूनिट होता है फिर जो पिछे पिछे यू करके चलता है वो हाउस में निया क्रेंकुले स्टार होता है जो बस पन्ने ही उलगता है उलगता रहता है और सभी की गालियां साता है वो इंटर्न होता है और वो पूरे बंच लेके पिछे पिछे गुमती है वो नर्स होती है और वो सब मिलाके निदान और चिकित्सा करते है और जब प्रक्टिस में बैठते हैं तब head of the unit से लेके वो fourth class कर्मचारी तक के आप ही होते हैं labor to manager L2M और GP में छूट भी पूरी होते हैं जो आपको मन में आए कर सकते हैं तो पहले training college में होती है इसलिए आप सब लोगों सबसे पहले अज़द्या में बुलाया गया है वहाँ आपकी बढ़ाई शिक्षा जिक्षा हुई मर्यादा पुर्शोत्रों के बीच अब आपको practice के लिए आमंद्वित किया गया है यहां से आपको practice करनी है और practice में बंदे हाथ नहीं होते सर क्या कहेंगे रिपोर्ट क्या आएगा रिजल्ट क्या मिलेगा पेशन को पकाना साफ आया नहीं तो क्या होगा रिजल्ट या तो निदान गलत हो गया तो क्या होगा ऐसा जीपी में जनरल प्रैक्टिस में खुले आकाश में यह कोई problem नहीं होता जब पंची पिंजरे में होता है तो सिर्फ फड़ फड़ाता है जब खुले आकाश में होता है जैसे कि वरजद हाम पंची के लिए खुला आकाश है हम वजद्यों के लिए वरजद खुला आकाश है यहां खुब उड़ो बड़ी बड़ी उड़ान परो आपको संभालने वाला आसमान काला सामरिया सेट बोलते ना काला वो हमेशा आपके साथ रहे कितना भी लाल लाल चारोमर हो एक काले वाला आपके साथ रहेगा रदयम से शुरू होने वाली बाते रदय जो सहीता कार बोलते है और जो नीचे की लाइंग में कार्डियोलोजी लिखा है वो जो रदय है वो साथ तोर से अलग अलग है जो रदय है उसके लिए काना जी कहते है वो सेंट्रली सिच्चुएटे होता है रद देशे अंगुष्ठ मात्र मैं काना कहता है मैं कहां रहता हूँ तेरे दिल में अंगुठ अंगुठे बर इतनी जगे पर मैं रहता हूँ और यहां काना जी रहते वो कैसे पता चलता है सबोस आप 25 पुट दूर हो और अगर मुझे आपको बुलाना हो अरे व्याज साब इधर आओ तो व्याज साब क्या कहेंगे मुझे बुला है ऐसा कहेंगे व्याज साब मुझे बुला है ऐसा कहेंगे कहां हाथ ले जाएंगे मुझे बुला है यही कहेंगे न तो व्याज साब यहां विराजमान है क्रश्ण यहाँ विरादमान है अब साला वो जो अपन कार्डियोलोजी की बात करते हैं वो तो इधर है लेफ्ट लैटरल है तो क्या काना जी गलत बोल रहे हैं काने का कुछ नहीं खा जा सकता है वो तो गलत भी बोल सकता है लेकिन ये निर्जस्तम सत्यम भक्षंती ते कस्मात आप्दा शिष्टा विभुदा वो तो जूटनी बोलते हैं उन्होंने बताया रदय के लिए शडंगम अंगविज्ञानम इंद्रियानी अर्थपंचकम आत्मा सगुनस्चेती चिंत्यम चरदी संस्तितं इतनी सारी चीज़ें रदय में वोती हैं शडंग शडंग का मतलब हाथ पेर और बीच वाला आपने डिसेक्शन किया था हाट का उसमें टांगें निकली थी चरक तो कहता है शडंगम अंग में गिन्यानों में लिवर देखा था हाट में सुनोग्राफी में भी नहीं आता तो ये पागल था सही में इसलिए मैं कहता हूं कि रदयम और काडियोलोजी मिक्स करोगे तो रदयम रदयम रहेगा काडियोलोजी काडियोलोजी आयुर्वेद का रदय वो है जो बाग-बाग होता है आयुर्वेद का रदय वो है जो चुराया जाता है आयुर्वेद का रदय वो है जो खट्टा हो जाता है आयुर्वेद का रदय दिल खट्टा हो जाता है इसलिए हम लो रद्यानाम बोला या तो रद्य महा कशाय में तीन चार खटे उशद है खटाई तो बंद कराता है वो काडिया रज़ में काडिया के बिजाउडर्स में खटाई नहीं दिजाए थे रद्य तो शडंग इंद्रिय खटा खाओ तो सभी इंद्रिया एक ही रस ऐसा है जिसको खाओ तो पूरी ना, कान, सब इन्वाल हो जाते हैं एक निबू करते हैं चूस हो तो पता चली रद्य से लेके ये पूरा बाग बाग कर देता है हैरवित का रद्य ये है उसके कॉंपोनेंट्स ये हैं आप कहेंगे ये थोड़ा फिलोसोफिकल नहीं बाग बाग क्लिनिकल है ये बंदे ने एक शब्द नौन क्लिनिकल नहीं लिखा है एक शब्द फिलोसोफिकल नहीं लिखा है बले ही कितना लगे ये बिल्कुल क्लिनिकल बाग बोगे these are the components of Radaya don't ask me about heart we'll talk later on this is we are talking at present on Radaya Radaya में Shadang, Angvigna, Nindriya, Arthapanchak Atmas, Poon, Man ये सब Radaya में रहते और इतनी सारी चीजें यूं समझो की पूरा अस्तित्व Radaya में रहता है इसी लिए Radaya से जुड़ी ये नाड़ी जीव भी Radaya में रहते आत्मा तो इस नाड़ी को क्या बोलते हैं Radial Pulse नहीं बोलते जीवसाक्षे नहीं बोलते हैं जीव की शाक्षी दे दे और जीव के components क्या है शरीर, इंद्रिय, सत्व और आत्मा ये चार components शरीर के आयू के हैं शरीर, इंद्रिय, सत्वात्म, संयोग ये सत्वात्म, संयोग का transformer की दर है? इदर है इस transformer में से ये सभी की नाडियां निकलती हैं सभी को प्राण प्रदान करती आयू प्रदान करती अनुबंद आयू का बना रहता है वो रदय हैं उसको हम यहां से जान सकते हैं यहां से नहीं जान सकते हैं उसको यहां से जान सकते हैं शडंग, उसके अंगों का विज्ञान, सभी इंद्रियां, इंद्रियों के अर्थ, आत्मा, एक्तालिस गुन और मन. बचा क्याब, इतनी चीजें हम ये जिवसाक्षिनी से जान सकते हैं और उसी जिवसाक्षिनी को ठीक कर सकते हैं. उसको प्रकृत कर सकते हैं, प्रकृति स्थापन कर सकते हैं. और प्रकृति स्थापन क्या है? चीकित्सा है. चिकित्सितम व्यादिहरं पत्यम सहाधनम अउजदम प्रायश्चितम प्रशमनम प्रकृतिस्थापनम इतम ये प्रकृतिस्थापन वो एक चिकित्सा और नाड़ी प्रकृति को स्थापन कराती है ये पूरे रदय जिसको हम रदय बोलते हैं उसका ये त्रिसुत्र है हेतु, लिंग और आउशद उसके प्रायण होना है हेतु, लिंग, आउशद, प्रायण उसका मै हो जाओ, उसको अतम साथ कर लो तो आपको रदय, रद्रोग, रद्रोग की चिकित्सा ये पता चले ये रदय के बारे में रदय सेंट्रली सिचुएटेड हैं एग अंगुष्ठ मात्र है उसमें पूरा शरीर हुआ करता है उसको यहां से डाइगनोज, निदानित किया जा सकता है और उसी की ट्रीट्मेंट की जा सकती है ये रदय का भाव है, ये रदय जो इसका टॉपिक का पहला भाग है वो रदय है हाँ, ये बच्चों को देखके मुझे यादा आ रहा है हम सब लोग यहां पकड़ पकड़ के लाए गए देखो, ये इनको आप लोग ख्याल करियेगा हम तुप फोटू हो जाएंगे जब ये इधर बैठने लाए गए 12 में यही तो किया था आने के बाद भी यही तो कर रहे हैं ये 35 साल हो गए मैं क्या कर रहा हूँ अभी मैं जया नहीं लाए डाक्टर कहेंगे लोग वो बंदे को डाक्टर कहलवाने के लिए इधर आखें आ जाती पढ़ते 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 जचन जाती अम्जो इस अप्यार मोस्त और फूर्मोस्त प्रिविलेज अफ वईद्या उंको करना क्या है ये कि यही तो है उसको लो सीने से लगाओ मज जाने लए इतना सिम्पल है लेकिन परोसा इसी लिए नहीं पढ़ता बहुत सिम्पल है न ओ आइसा करने से थोड़े ही हो जाता है देखो काश्यप ने बाल रोग पर लिखा है वो जानता है कि जिसको मुझे मेरे पास बुलाना है उसको बच्पन से मैं ट्रेन करूँगा इसलिए काश्यप ने बाल तंतर लिखा है बच्चों के लिए लिखा है युवाँ के लिए किसी सहिता की तरुद नहीं है बुड़ों के लिए कोश सहिता नहीं है हमने रसायन को पकड़ पकड़ के उदर बिठा रखा है बाकी बच्चों के लिए सहिता है बाकी सब के लिए सहिता है बच्चों के लिए क्यों सहिता है क्योंकि वो जिनम से उसको पकड़ता है कि तू और कहीं नहीं जाएगा स्वानव प्राशन चाठ तूंको अहिरुवेद में आना है पूरा ख्याल रखता है बतन क्या हो तो शस्थे बुद्धी सब्त में मनहां इंट्राइंट्रमें लाइफ से अहिरुवेद पिछे पड़ जाता है आपको अगर वैज्दे होना है तो वो 12 में नहीं होते वो that is the last moon की पीठ पे अंतिम दिंका होता है बाकी हम सब लोग genetically वहीते हैं तभी यहां आप आए हैं क्या बुलवाता है यह काना मुझे भी समझ मैंने पहले बार सुन रहा हूं मैं भी Isn't it fascinating that we are really privileged people special people और हाजकल तो अपना जमाना आने वाला है क्या, अपना ताइम आने वाला है तो पागले पागले लड़िगा अपना जमाना आने वाला है हम तो शायद फोटू हो गए होंगे आप लोगों के लिए बड़ी सुझेरी सुबह इंतिजार कर रही हैं इसलिए आप सब लोग अभी से पागल हो जाओ सहीं ताके चहीते हो जाओ सहीं ताके गल्फ्रेंड या बॉइफ्रेंड हो जाओ बाकी वो रट्टा वट्टा मारना है उदर जाके उल्टी कराना है परिक्षा में NCIM को खुश करते हैं वो सब ठीक है करते रो उसने ये मोका दिया कॉलिट बना कि दिया प्रिंसिपाल बना कि दिया स्टाफ बना कि दिया सब्जेक्ट बना कि दिया तो अपना भी खर्द बनता है, तो चाथ परी ज़ादे दें, चले पकड़ ये 14 question paper के answer, जान छोड़ याद, बस इतना ही है, जजे गादे, बस गादे हो जाए, ये सब बाते हैं, जजे मुण की है, फिर दूसरों लिखता है, कार्डियोलोजी, इनाइर विदा, यहीं से खीर टेड़ी हो जाती है, लेकिकर करें क्या अभेजी, दुनिया ये भी मांगती हैं, और पता नहीं इसी को ही सही मांती भी हैं, आप जितने भी सफिद कोट वाले हैं, सब वही, वही, कार्डियोलोजी, कार्याद डिशार्टर्स की हैं, क्या करना हैं, हार्ट से हमें क्या लेना हैं, और यहीं, अपार रैट्रेंस पनेदार हैं, अहां, हां, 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 बुटे उन्वमत पना हो, ताली बजाते हो, वहीं कि अंदर अंदर वही हैं, ISD, KMI, WAW, बस, PQRST, यही सब चाहिए सब को, तो दूसरा काउंटर पार्थ है, कारिडियोलोजी, कारिडियोलोजी, उसके बार में मुझे बोलना है, अब सब बताऊं, कि यह कारिडियोलोजी मेरे मथ्य मारे गई, लोजी है, मेरे को, सच में, 86 में, 2nd MD में, जब टॉपिक के लिए, गोर्दीप सिंह साभ ने बोला, कि आप बताओ, कौन से टॉपिक पर काम करना है, तो में तू विचरची का, प्रतिशया है, और जलोग का उचरण ये तीन लेके गया था, और डांट बढ़ गई, इतने सारे मार्क्स आएं, क्या प्रतिशया के लिए लिए लिए, नाई, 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 कैंसर प्रगम करना है, मैं बुलो, आरे बाप रही है, कहां क्या खाते हों, कैंसर में रिजल विजल तो होता नहीं, जब MB करने जाते हैं, तो हमको ये होता है, ना, हमको कहां पता होता है, कि किसी से किसी में रिजल नहीं होता है, लेकिन उस जमाले में, सेकंड एमडी में यही होता है, कि बस, अब तो next Nobel मेरा ही है, अब ये केंहर पकडवा दिया, मैंने बुला, इसमें तो घाम नहीं कर सकते हूं, उसमें तो, मेरे बापा को कि मैंने देखा था, कोई रिजल बिजल नहीं होता है, मरी जाते है तो पिशेर होता है, तो आज भी, तो फिर, तो फिर, तो फिर, काड़ अलो जमें कर, और यार, ये आसमान से टबकेंगे, तो भी नहीं प्राइब कर, गुजरतिम कहें तो, उल्म है थी, जूलम पड़े, मैं बोले, नहीं करना मेरे को, काडियोलोजी में भी काउं, सही मैं तैकर के निकला था, कि अब जाएंगे, नहीं करना है, जाम नगर को, बाई-बाई टाटा, फिर वो सीनियर आये, और समझाये, पटाये, और फिर, काडियोलोजी का टॉफिक दिया, और वो भी, टें-डॉमिनेटिंग हार्ट डिसेज, अईरिवेट का नामो निशान नहीं, मैंने जब 87 में प्रेक्टिस शुरू की, कार्डियोलोजी की, तो पूरे गुजलत में कोई आयरिवेट का, कार्डियोलोजी में काम करने वाला थाई नहीं, कोई चाती में दन लेके रिक्षा में बैठे तो वो भी सिधा अंग्रेजी डाक्टर पेपास ही जाता था, वी एस में ले जाये सबको, कोई वाईदी के पास आता नहीं, ऐसे कंडिशन में, और हाँ, सेकंड डेमनी में तो शादी भी हो गई थी, क्लिली खोला तब तीन साल की बच्ची थी, और तीन महिने की, ऐसे में हार्ट डिसीज पर काम करना शुरू किया मैंने, सोचो कैसी हालत हुई होगी लेकिन, मर मरा के, बजरतिन केतना, अथड़े ही कुटे ही ने, बड़ी मुश्किल से कारियोजी की सो कॉल्ड प्रेक्टिस की, इसलिए मैं कोई रेकॉर्ड बेकॉर्ड बना नहीं सकता, आपको हो कि how many patients you have treated of IHD or M.I. और फ़लां दिक, अरे भाई, पहला तो IHD का patient आ जाए, उसको मैं IHD मान सकू, समझ सकू और treat करू, वही बहुत था, कहा रेकॉर्डिंग कर ले आज, documentation करू में, ऐसा काम undocumented किया, आज तड किया, इसलिए आदत documentation की नहीं है, लेकिन फिर भी जो मेरे पास heart की file लेके आने वाले patients होते हैं, कितनी बड़ी-बड़ी file, सीधे तो कहा कोई आता है, मेरे लिए तो मैं हमेशा कहता हूँ, fat file syndrome, एक ही diagnosis होता है, वजदे के लिए, अगर English diagnosis तो fat file syndrome, मैं फैफैस, जितने भी मेरे पास heart के patients आए, वो तीन symptom presenting chief complaints लेके आते थे, या तो उनको सांस की भी मरी, या तो उनको शोथ की भी मरी, या तो उनको शूल की भी मरी, ये तीन symptoms लेके मेरे पास सबी patients आते हैं, अब उसमें उनको IHD था, atherosclerosis था, atheroma था, coronary thrombosis था, intermediary syndrome था, गुल्फ एन गुल्फ सिंड्रोम था, white and white syndrome, कितने सारे हैं, जितनी ABCD नहीं होगी, इतने सारे तो उसके combination वाले disease हो गए है, ये ABCD हैं बहुत खतरना होता है, ऐसी सब अलग-अलग diagnosis करवा करवा कि थिलियम टेस्ट हो, बिल्कुल हार्ट का तो कच्छा चिठा निकाल के ले आते हैं, लेकिन पता चलना चाहिए उसमें क्या देखना है, काले अच्छा भैंस बराबर अपने के लिए था, थो, लेकिन हमको तो हेतू, लिंग, अउजद, तीन कोई देखना हैं, उत्र नहीं हो, चरग ने च्रोथी कोई बात ही नहीं बोली, सले एक बात बता तो कितना इजी है, पेशेंट आया है, पहले हफ्ते वायू की ट्रीट्मेंट दो, दूसरे हफ्ते आके बोले के साब कोई फाइदा नहीं, दूसरे हफ्ते पित्त की ट्रीट्मेंट नहीं, पंदरा दिन की बाद आया, वो लग साब, क्यों कोई फाइदा नहीं हो रहा है, तो दडिले से बोलो, अगले हफ्ते जरूर हो जाएगी, क्योंकि चौथा कोई दोशी नहीं है, अगर वो वाईउ से ठीक नहीं हुआ, अगर वो पित से ठीक नहीं हुआ, तो तीसरे हफ्ते तो उसको ठीक होना होना ही है, क्योंकि चौथा कोई दोशी नहीं है, तीन की दो की तो ट्रीटमेंट कर दी इतना सिंपल है तो उसी तरह से हेतू, लिंग और आउशत ये तीन को बस बस एक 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 पहुत है इतने मस्त देवाने लोग है आपको देखके ही चड़ जाती है अलग से इसकी जरूप नहीं है क्योंकि ये सहिता बोलती है हरे बज्धाय के अंद में बवंती चात्र तो मैं तो उसको फॉलो करता हूं रजय वाला टॉपिक खतम हुआ तुम मैंने इशरह किया भई रजय का टॉपिक अज्धाय खतम हुआ अब बवंती चात्र तो ये बंदा चाहे ले आए और हम गुजरातियां लोग हैं चाहे से चला लेते एक बात है ये अंदर जाती है ना फिर रंग दिलाती है तो इसी तरह से टीन सिंटम वाले पेशेंट मेरे पास आते हैं एक पेशेंट होते हैं सर मेरे हार्ट का प्रॉब्लम है इसलिए मैं पूछता है आपको भी मैं सला देता हूँ जब आपको बहुत अच्छा कारियलोजी आ जाए उस वकद फिर अलग-अलग डागनोसिस करना अभी पिला लोग है जब मेरे को हार्ट का प्रॉब्लम है तो पूछो सांस फोलती है पैर मुप से जनाती है या दर्द होता है ये तीन में तो अल्मोस्ट 85% हार्ट विजेज कवर हो जाते हैं तो अगर किसी पेशन अगर किसी पेशन को सांच फोल रही इसका मतलब रदय का प्राण वा स्रोतस का मूल है वो खराब है ये लेफ लेटरल में चार भाग होते हैं ना उसकी जो गडर से जड़ी होते हैं तो जो अट्रिया हैं वो प्राणवसोतस का मूल है जो वेंट्रिक्ल्स हैं वो रसवसोतस का मूल है और बीच में वो जो क्यों बलते हैं दो मीवी बाला Bundle of Heez Bundle of Heez Ladies में भी होती है Heez नहीं होता है Bundle of Sheez होना चाहिए Bundle of Heez उसमें लेफ्ट होता है राइट होता है उसमें भी ब्लॉक होता है पूली होती क्या मालूं ले उसमें भी रार बी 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 ले एल बी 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 और दोनों में होता है दो बी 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 अरे बाई इसलिए ये जो एट्रिया है वो प्राणवस रोतस का मूल है उसमें कोई गर्वट होती है तो उसमें लंग कल्प्रिट होता है और लंग और हाठ दोनों मिलके एक गर्वट पैदा करते हैं कोई फर्मोनेल जैसे हालत होता है स्रोता दुष्टा दूशही तारो भवदी एक स्रोतस दुष्ट होता है तो उसके नजदीक के स्रोतस को दुष्ट करते है तो ये तो बगल का स्रोतस नहीं मूल ही है तो प्राण की दुष्टी से रदय की दुष्टी होती है ऐसी स्थिती में प्राणवस रोग तो दुस्ति के लक्षन रदय के साथ जुड़ते हैं कितने भी रदय के रोग हो उसमें थोड़ा बहुत शूल तो रहता ही है वो छाती में भार भार से लेके जान निकल जाए तक का inventing fear of death यहां तक की वो रेंज रहती है कुछ को तो शेव करते हैं वक्त दर्द होता है फिर अनुप जैन साथ चेक करके बोते यह तेरे को तो एंटीर बोले माई है इतने सिंपल होते हैं लेकिन यही यहां इतने एरिया के सब सिंटम वहां होते हैं यह प्राणवस रोतस के रद है के उसके मूल भी खराब हो जाए तो श्वास प्रदान वद्रोग होके आता है यह स्वास है प्राणवस रोतस के मूल की दुष्टी है यह दोनों की दुष्टी है उसके लिए प्राणवस रोतो दुष्टी के लक्षां सिर्प उतना ही हो तो फिर वह स्वास है लेकिन स्वास के साथ रदी बाधा रदय में बाधा उत्पन होई हो सांस को तो हरा अत्मी सह लेता है अमे currently इंडा है यह थोता रहता है वर ट्रोंड की अन्मपल ऑन्वड़ब गर्फ Nacht प्राह एं पिछेपीचे चंडेन है अब ब्लॉक हो गया, वायू बढ़ गया, फिर संकोच किया, तो फिर वायू बढ़ गया, फिर यहां प्राह का क्षय हो गया, तो तीसरी बार वायू बढ़ गया, ट्रिपल फोल्ड वात प्रकॉप हो जाता है, और वो भी एक ही जगे पर, और वो फिर रजय चीखता है, तीस होते हैं, दिल में तीस होते हैं, फिर वो चिलाता है, अगर वो संगोच हो के फिर खुल गया, तो तो कोई हर जाता है, और अपसर खुल जाता है, हाँ, रजय की वो मर्म है न, मर्म में प्राण खास रहते हैं, प्राणा विशे हैं न, मर्मे सुस्तिदाहा, हाँ, तो प्राण होते हैं मर्म में, तो वो सब काम निप्टाह लेते हैं, चेंडा भी तो होती है, रदयम जएटना स्थानम मुक्तं मुक्तं मुशृषृजं स्थान सुसूरज सुसूरी के न धैकर धिनाम, वायू भी मेनेज कर लेता है, लेकिन कभी-कभी हम इतने हरामी पर उतराते हैं कि ये तीनों सेट करने वाले हो तो भी तीलक्षीर गुड़ादीनी भक्षत हैं। ये तीन संबल ले हैं, अगर एक हो तो वह वातिक हो जाता है, वायू और रग्त दोनों हो तो पज्तिक हो जाता है, वायू रग्त और प्राण तीनों हो तो त्रिदोश्च हो जाता है, और ऐसे तीनों ट्रैप हो गए हो यो फस गए हो, ऐसे में भी जो हरामी पन करें, तो फ प्राण बिगरता है, फिर वो विलन हो जाता है, हमारे जमाजमें प्राण हुआ करते हैं, आज कर सिर्फ गदय में प्राण विलन होते हैं, फिर वो बोलता है अब मैं जाओंगा इधर से, इधर से ही निकलूंगा, क्या कर लेगा? प्राण के आने-जाने का रास्ता तो यह है, ना अभिस्तप प्राण पराण कामान जाना इधर से आना जाना होता है तो वो बोलता है निया, मैं हाट में सबान निकलूंगा, अब ये प्राण तो बहुत बड़ी चीज है, प्राण क्या चीज़ होती है, अगरवाल जी, जो ग फिर वापस आए यह गया फिर वापस आए यह गया वापस नहीं आया वो प्राण इधर खड़ा हुआ आदमी तपन क्यूं है क्योंकि उसके गय हुए प्राण वापस आए अगर ना आये तो बॉडी हो जाता हूं बॉडी को ले गए बॉडी को निकाल गए कोई तपन नहीं बोलेगा वो प्राण है और फिर वो रदय में से निकलने की जेश्ठा करता है वो तो ख्लोज सर्कीट है ओपन सर्कीट से निकलता है यहां से जाता है तो हम सब को कोई प्राब्लेम नहीं लेकिन ख्लोज सर्कीट तीन बहुत बड़ी-बड़ी क्लोज सर्कीस हैं बॉड़ी में एक रजय वाली है एक शंख वाली है और एक बस्ती वाली है ये तीन में से जब वो निकलने की कोशिश करता है वो फिर उस मरम का प्रान संकट पैदा हो जाए ये शूल प्रधान की बातें हो रहे हैं समझ लीज अरुन लહट बहुत ग्रेव कंडिशन होते हैं डायर इमरजन्सी बहुत आंजीज को घर्बैठे ट्रीट्मेंट निकी जासा है उसको पुटि प्रावेशिक करना है पुटि प्रावेशिद कोंगरेजीन के बोलते हैं है होस्पित्रलाइजेशक और इंटेंसिद खाड़िया केरी नीट अशीशी उसमें ला दिया जाता है और रसम रसे ना लोहितम लोहिते ना मांसम मांसे ना उसी तरह से प्राण हा प्राणे तो प्राण को प्राण से रिप्लेनिश करना पड़ते हैं वो गर्ण पर नहीं होता है प्राण प्रत्यागमन करना पड़ते हैं उसके लिए टीम एफोर्टस चाहिए उसके लिए और ऐसे प्राण संकट के पेशन्ट आपके क्लिनिक में नहीं आते हैं ऐसे प्राण संकट के पेशन्ट के रिलेटिव का फोन आता है पेशन्ट कभी प्राण संकट का पेशन्ट आपके पास नहीं आता है शूल प्रतान त्रिदोशज रद्रोग के उपर प्राण संकट हो जाए ऐसे पेशन्ट आपके पास नहीं आते हैं उनके रिलेटिव का फ आपके पास पूरा इंटेंसिव काडिया केर उनीट हो वहाँ आपके बुलाना पड़ते हैं और फिर वहाँ ये प्राण प्रत्यागमन, मर्म पोशक स्रोतां सीकेली ट्रीटमेंट, वात प्रशमन, प्राण शमन, शोनित प्रसादन, सुरोतस प्रसादन, रध्य, आत्मा दीन प्रशमों, गुन्यान मेवच, ये सब उपकरम हैं, उसको सद्याह, मुहुर मुहुर और तन्मना एप्लाइ करना परता है, जी तोड महनद करनी परता है, ये प्राण परता है, हुर होपदा बत्रण को परता है, बिएया और है, ये प्रूचτα, क्रूच्न सोटेश, झाल, बिक हम झाल, प zarर, लोग बने, जनकared, डबता हैं,